नौवां पाठ, एक खिलाड़ी की कुछ यादें। पृष्ठ संख्या साठ से चौसठ तक। अब सुनते हैं पाठ, एक खिलाड़ी की कुछ यादें। साठ साल की बात करने से पहले मैं कुछ साल और पीछे जाना चाहता हूँ, लाहौर को याद करना चाहता हूँ। जब मैं बैडमिंटन चैंपियन था, स्कूल ग्राउंड में एक दिन ध्यानचंद को हॉकी खेलते देखा। उसके बाद मैं हॉकी का ही हो गया। यह बताता है कि बड़े खिलाड़ी को देखना आप पर कितना असर डालता है। 1948 ओलंपिक से पहले हालात बहुत खराब थे। हमें भी लाहौर से भागना पड़ा था। किसी तरह बंबई या मुंबई में कैंप लगा। सब कुछ बिखरा हुआ था। हमारी टीम में कोई घर ऐसा नहीं था जहाँ कोई ट्रेजेडी ना हुई हो। दिमाग खेल से ज़्यादा भारत पाकिस्तान के अलगाव और ट्रेजेडी पर था। हम लंदन पहुँचे। वहाँ भी विश्व युद्ध के बाद के हालात थे। शहर संभल नहीं पाया था। बिल्डिंग में गोलियों के निशान दिखाई देते थे। ओलंपिक ड्रॉ निकला। भारत और पाकिस्तान अलग अलग हाफ़ में थे। सबको यही लग रहा था कि इन्हीं दोनों मुल्कों का फाइनल होगा। सेमीफाइनल में एक दिन हमें हॉलैंड और पाकिस्तान को इंग्लैंड से खेलना था। वेम्बली स्टेडियम था, जहाँ आमतौर पर फुटबॉल होता था। बारिश के बीच हम बड़ी मुश्किल से हॉलैंड को दो एक से हरा पाए। इंग्लैंड ने पाकिस्तान को हरा दिया। अब इंग्लैंड से फाइनल था। क्वीन मौजूद थी। हमने इंग्लैंड को चार शून्य से हराया। हमारी टीम में कोई ऐसा नहीं था जिसकी आँख में आँसू ना हो। उसी मुल्क में आकर हम जीते थे जिसने हम पर राज किया। उसी के घर में हराया था। पहली बार विश्व स्तर पर कहीं जनगण मन बजा। हमें गर्व है कि यह इंग्लैंड में हुआ। इससे बड़ा लम्हा नहीं हो सकता। सारे दुख दर्द भूल गए थे। आज़ाद भारत ने पहली बार दुनिया को दिखाया था कि वह क्या कर सकता है। मुझे अफसोस है कि उसके बाद हॉकी का स्तर गिरा है। गिरावट सिर्फ़ हॉकी में ही नहीं, कई खेलों में है। कुल मिलाकर टीम और गेम की हालत खराब हुई है। व्यक्तिगत खेलों में ज़रूर सफलताएँ मिली हैं। विश्वनाथन आनंद हैं, सानिया मिर्ज़ा हैं, लेकिन उन्हें ऊपर लाने में कोई सिस्टम काम नहीं आया। यह उनकी अपनी मेहनत और परिवार के सपोर्ट का नतीजा है। मैं यही कहना चाहता हूँ कि सिस्टम गड़बड़ है। इसे ठीक करना पड़ेगा। बेसिक सुविधाएँ देनी ही पड़ेंगी। जैसे आपको हॉकी खेलने के लिए सिंथेटिक टर्फ ज़रूर चाहिए, लेकिन हमारे मुल्क में कितने हैं? अंग्रेज़ों के समय में एक बात अच्छी थी कि हर स्कूल में खेल बहुत ज़रूरी था। तब खेलना उतना ही ज़रूरी था जितना पढ़ना। लेकिन यह बदला। खेल खास जगह नहीं पा सका। कुछ बदलाव है, लेकिन इतना काफ़ी नहीं है। हर स्कूल में मैदान ज़रूरी है।
आबादी के साथ खेल की जगह खत्म होती जा रही है। हमारे समय में कोचिंग ज़रूर आज जैसी नहीं थी। सीनियर खिलाड़ी एक तरह से कोच होते थे, लेकिन ज़रूरत से ज़्यादा कोचिंग और तकनीक के इस्तेमाल का क्या वाकई हमें फ़ायदा हुआ है? मेरा मतलब यह है कि खिलाड़ियों में जज्बा ज़रूरी है। शूटिंग में भारत ने तरक्की की है, क्रिकेट में कुछ सफलताएँ मिली हैं, लेकिन 60 साल में हम हॉकी सहित उन खेलों में पिछड़े हैं जिनमें सबसे आगे थे। जिनमें आगे आए हैं, वहाँ सबसे आगे नहीं है। देश के बेहतरीन हॉकी खिलाड़ियों में एक श्री केशव दत्त 1948 और उन्नीस सौ बावन की स्वर्ण विजेता ओलंपिक टीम का हिस्सा थे। इस समय वह कोलकाता में रहते हैं। लेखक केशव दत्त। अभ्यास, शब्दार्थ, असर अर्थात प्रभाव, हालात अर्थात स्थिति, ट्रेजेडी अर्थात दुखांत घटना, लम्हा अर्थात क्षण या पल, सिस्टम अर्थात व्यवस्था, कोचिंग अर्थात प्रशिक्षण या शिक्षण देना, जज्बा अर्थात भाव या जोश, शूटिंग अर्थात निशानेबाजी। पहला पाठ से प्रश्न। क, लेखक बैडमिंटन चैंपियन था, उसे हॉकी खेलने की प्रेरणा किससे और कैसे मिली? ख, इंग्लैंड से मैच जीतने के बाद सबकी आँखों में आँसू क्यों थे? ग, खिलाड़ियों में जज्बा ज़रूरी है, लेखक ने किस जज्बे की बात की है? यह जज्बा क्यों ज़रूरी है? दूसरा, याद करना। साठ साल की बात करने से पहले मैं कुछ साल और पीछे जाना चाहता हूँ, लाहौर को याद करना चाहता हूँ। इन वाक्यों को पढ़ो और बताओ कि क, लेखक साठ साल की बात करने के लिए क्या करना चाहता है। ख, तुम्हें अगर अपने तीन साल के हिंदी सीखने की बात को कहने को कहा जाए तो उसके लिए क्या-क्या करोगे? ग, क्या पिछली किसी बात को याद करने के लिए बार-बार रटना ज़रूरी होता है या सोच समझ के साथ उस पर चर्चा, विचार और उसका आवश्यकता अनुसार व्यवहार करना ज़रूरी होता है? तुम्हें जो भी उचित लगे उसे कारण सहित बताओ। तीसरा, बिखरा हुआ। क, पता करो कि कोई सामान, विचार और ध्यान क्यों बिखरता है। ख, उनके बिखरने से क्या-क्या होता है। ग, लेखक का दिमाग खेल से ज़्यादा भारत पाकिस्तान के अलगाव और ट्रेजेडी होने के कारण कैसी मुश्किलों में उलझा होगा। चौथा, फ़िल्म और गीत।
फ़िल्मों में दृश्यों के साथ गीत गाए जाते हैं। फ़िल्म के अतिरिक्त ऐसे बहुत से अवसर होते हैं जहाँ उसी के अनुकूल गीत भी गाए बजाए जाते हैं। इस पाठ में भी पहली बार विश्व स्तर पर कहीं जनगण मन बजा का उल्लेख हुआ है। तुम फ़िल्मों के कुछ मशहूर गीतों के बोलों की सूची बनाओ, जो फ़िल्मों में दृश्यों के साथ तो गाए ही गए हों, जिन्हें विशेष अवसरों पर भी गाया बजाया जाता हो। पांचवा, खेल कूद। यहाँ कुछ खेलों के नाम दिए गए हैं। इन्हें खेलने के लिए किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है, उसकी सूची बनाओ। क, हॉकी, ख, क्रिकेट, ग, लॉन टेनिस, घ, तैराकी, ङ, तीरंदाजी, च, कबड्डी। छठा, पता लगाओ। क, क्रिकेट, फुटबॉल और हॉकी के मैदान में क्या अंतर होता है? ख, क्रिकेट, फुटबॉल और हॉकी में कितने कितने खिलाड़ी होते हैं? ग, हॉकी से जुड़े शब्दों की सूची बनाओ। सातवां, तुम्हारी बात। क, तुम्हें कौन सा खेल पसंद है? अपने किसी स्थानीय खेल के नियम, खिलाड़ियों की संख्या और सामान के बारे में बताओ। ख, अपने जीवन की किसी ऐसी घटना के बारे में बताओ जब तुम्हारी आँखों में आँसू आए हों, जब तुम अपना दुख दर्द भूल गए हो। आठवां, खेल और सिनेमा। क, खेलों पर बनी कुछ फ़िल्मों के बारे में पता लगाओ। उनमें से कुछ फ़िल्मों के नामों और उनमें दर्शाए गए खेलों के नामों को साथ मिलाकर एक सूची बनाओ। कक्षा में उन फ़िल्मों के बारे में बातचीत भी करो। नौवां जगह जगह के खेल। कुछ खेल कुछ खास जगहों में ही खेले जा सकते हैं और कुछ खेल प्रचलन के कारण कुछ खास लोगों द्वारा ही खास स्थानों पर खेले जाते हैं। बताओ कि क, कौन से खेल अंदर खेले जाते हैं? ख, कौन से खेल बाहर खेले जाते हैं? ग, कौन से खेल अकेले खेले जाते हैं?